सब्सक्राइब कीजिए विचितर फॉर यू चैनल को और बैल आइकन को दबाईए लेटेस साइन्स मिस्ट्री एंड टेकनोलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए दुनिया में आज भी कई ऐसे रहसे मौजूद हैं जिन पर विश्वास का नाम मुश्किल है कि क्या सच में ऐसा संभव है इन्ही रहसियों में से एक रहसे है आसमान से होने वाली मचलियों की पारिश का क्या सचमुच आसमान से मचलियों की पारिश होती है क्या आसमान से मचलियां गिर सकती है कुछ ऐसे ही विचितर घटनाओं को जानेंगे आज के इस अंक में भी नहीं बलकि कई बार हुई हैती है जैसा कि हम जानते हैं मचलियां पानी की वूण तो है नहीं जो आसमान से बारिश बन कर गिरेंगी और इनका वाश्पिकरण होने का तो कोई सवाल ही नहीं फिर सवाल यह उठता है कि ऐसा क्या होता है कि पानी की मचली आकाश में पहुंच जाती है यह सब जलस्तंब यह बवंडर जिसे हम इंगलिश में टॉर्नेडो भी कहते हैं के कारण होता है जब कोई बवंडर समधर तलिया नदियों के पास आता है तो यह पानी के साथ-साथ इसके आस-पस या पानी के सतर पर मौझूद कीडे मौकोडे छोटी मचलियों को खीच लेता है जिससे वो जीव हवा के माध्यम से बादलों में उपर तक पहुंच जाते हैं जैसा आपने अकसर जमीन पर आने वाले बाउंडरों में हलकी चीज़ों को आकाश की तरफ जात जब हवा की गति धीमी पड़ती है तब यह बाउंडर जहां कहीं आस्मान में रहता है वहां इन सारी चीजों को गिरा देता है चुकि बाउंडर के उठने और थमने में समय लगता है और इतने में कई किलोमेटर की दूरी भी तैक कर चुका होता है इसलिए यह पस्ट है कि बाउंडर जहां प्रारंब करता है वहां मचलियों की बारिशोनी की संभावना कम होती है लेकिन हाँ इसका समुदर के आसपास होने की संभावना काफी अधिक होती है वैग्यानिकों की माने तो हर साल लगभग 40 बार विशो के अनिक जगहों पर ऐसी घटना देखने को मिलती है दो बहुत सारे जीवासमान के नीचे गिरते हुए देखे गए इनमें मचलियां कीडे और केकडे हैं यहां तक कि सांब जैसे आकार के जीवों को भी आकाष्ग से नीचे से गिड़तेे देखा गया हाला कि यह बहुत कम होता है तो दोस्तों अगली बार जब आपके आसपास मचलियों की बारिश हो तो इसका आनंद जरूर उठाएं दोस्तों आप इस रहसे में घड़ना को कितना सत्य मानते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आपको झालडब साथी जरूर दोस्तों आपको जरूर उन्द दोस्तों हमचलि िौद वक्तवियों आपको चल्ड़ को कितने हैं